लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकोन को दबाना ना भूले इन दिनों सोशल मीडिया पर चीन का एक व्यक्ति अपने हैरान और परेशान कर देने वाले फैसलों के चलते सुर्खियों में है चीन के रहने वाले एक शक्स ने 2 करोड रुपे की कीमत वाली लगजरी BMW कार खरीदी थी पर पेमेंट से पहले जनाब ने शोरूम वालों के आगे रख दी ऐसी शर्थ जिसे शोरूम वाले मना नहीं कर पाए दरसल इस शक्स की शर्थ थी कि वे कार की पहली इंस्टालमेंट चिलर के रूप में देना चाहता है कार की पहली इंस्टालमेंट की अगर बात की जाए तो वो करीबन 6.5 लाख रुपे 8,000 पाउंड थी और चीन के रहने वाले शक्स ने इंस्टालमेंट की राशी को चिलर के रूप में 10 बॉक्स में भरकर शोरूम पहुंचा दिया था बॉक्स के पहुंचते ही वहां मौजूद शोरूम कर्मचारियों के होश उड़ गए इस दोरान कई कर्मचारियों की मदद के जरिये सिक्के को गिना गया वहीं इन चिलरों को गिनने में करीबन 5 घंटे का वक्त लगा था वहीं अपनी हरकतों के चलते शक्स लगातार सोशल मीडिया पर छाया हुआ है